दोस्तों, जैसा कि हम देख पा रहे हैं, हमारे चारों ओर एक हर्षोल्लास का वातावरण बना हुआ है और आखिर ये हर्षोल्लास हो भी क्यों ना, वर्षों बाद श्री रामलला ayodhya पधार रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो एक दिवाली के बाद हम लोग नई दिवाली मना रहे हैं एंड I hope कि आप सब लोग इसमें उसी हर्षोल्लास के साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो आइए आज हम लोग डिस्कस करते हैं कि राम क्या है और राम राज्य क्या है। मैं संदीप पवार आप लोगों का MPPSC Utkarsh channel पर स्वागत करता हूं और आज की क्लास में हम लोग देखेंगे कि ये राम राज्य का कॉन्सेप्ट है क्या। तो राम राज्य के कॉन्सेप्ट पर जाने से पहले हम थोड़ा सा देखते हैं कि राम आखिर क्या है। तो जब आप राम को देखिएगा तो राम को जो एक आइडियलाइज करने का काम किया है या जन जन तक पहुंचाने का जो काम किया है वो किया है श्री तुलसीदास जी ने। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस के माध्यम से एक ऐसी अमर रचना हमारे सामने रख दी है, ऐसा महाकाव्य हमारे सामने रख दिया है कि जिसने जन जन तक श्री राम को पहुंचा दिया है। और भारत ही नहीं, भारत के साथ साथ अन्य देश भी आप देखिएगा तो वो भी जानते हैं कि राम आखिर क्या है। तो रामचरितमानस के यदि अकॉर्डिंग हम लोग बात करें, उसमें देखें कि राम क्या है। तो जब हम लोग शब्द लिखते हैं रामचरितमानस, तो राम का मतलब प्रभु श्री राम, चरित इन द सेंस कि उनका चरित्र कैसा था सर, वो मानस का मतलब होता है सागर। तो राम, श्री राम का जो चरित्र का सागर है वही रामचरितमानस है। राम क्या है सर? राम अपने आप में एक ऐसी एंटिटी है जिनको शब्दों में जिनका उल्लेख कर पाना I think संभव नहीं है। राम कौन? तो राम सर श्री ayodhya नरेश राम, जो अपनी जनता के लिए हमेशा खड़े रहे। राम कौन सर? तो राम वे राम जो अपने पिता के एक वचन के लिए जिन्होंने इतना बड़ा राजपाट छोड़ करके वनवास चूज किया। राम कौन सर? तो वे राम जिनके परम मित्र निषाद राज होते हैं। वे राम जो श्री शबरी के झूठे भेर खाने में भी एक पल नहीं चूकते हैं। तो राम अपने आप में एक ऐसी एंटिटी है जिनका उल्लेख शब्दों में कर पाना बहुत मुश्किल होता है। तो जब राम को डिस्कस करते हैं, जैसा कि हमने देखा कि हमारा वर्षों का संघर्ष समाप्त हुआ और हम लोगों ने ram mandir की स्थापना कर दी और आज श्री राम जी का जो प्राण प्रतिष्ठा का समारोह आप देख पा रहे हैं इतना भव्य हुआ है और जो होना भी चाहिए I think, क्योंकि वर्षों बाद, वर्षों से जो हम लोग संघर्ष कर रहे थे वो समाप्त हुआ है। तो जब राम को हम लोग देख रहे हैं तो क्यों ना लगे हाथ हम लोग राम राज्य की भी बात कर ले। अब राम राज्य एक ऐसा कॉन्सेप्ट रहा है दोस्तों जो इंडिया के साथ साथ दूसरे देशों में भी बहुत ज्यादा प्रचलित रहा है कि राम राज्य आखिर होना कैसा चाहिए, राम राज्य होता क्या है। तो श्री तुलसीदास जी इसके बारे में बताते हैं, बहुत अच्छी कुछ लाइंस लिखते हैं और वो कहते हैं कि नहीं दरिद्र को, नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, नहीं अबुध कोई, नहीं अबुध कोहू न लक्षण ही ना। That means कि राम राज्य अपने आप में एक ऐसा राज्य, एक ऐसा स्टेट और राष्ट्र है जहां पर कोई दरिद्र नहीं है, जहां पर कोई गरीब नहीं है, जहां पर कोई बुद्धिहीन नहीं होता है, जहां पर कोई दुखी और कोई दीन नहीं होता है। That means भगवान श्री तुलसीदास जी अपने रामचरितमानस में एक ऐसे आइडियल स्टेट की कल्पना कर रहे हैं कि सर राम राज्य मतलब जहां पर सभी लोग एक हार्मनी में रहते हैं, जिनके बीच में सोशल हार्मनी होगी, जहां पर सोसाइटी में सर इक्वालिटी होगी। जैसा आज हम लोग हमारी सोसाइटी में देखते हैं कि लोग धर्म के नाम पर लड़ते हैं, लोग अपनी रीति रिवाजों, परंपराओं, कल्चर के नाम पर लड़ते हैं। तो राम राज्य क्या है? राम राज्य एक ऐसा राज्य है जहां पर सिर्फ और सिर्फ सामाजिक समरसता होगी, जहां पर जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, जहां पर कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। एक ऐसा राज्य जहां पर सभी लोग खुशहाली से रहेंगे और अपने जीवन को एक कैसे नैतिक जीवन की तरह हम लोग व्यतीत करें, वो चीजें सीखेंगे। तो राम राज्य अपने आप में तुलसीदास जी की एक ऐसी कल्पना है जिसे समझाने के लिए एक मनुष्य को नैतिक होना पड़ेगा, जिसे समझने के लिए एक मनुष्य के अंदर नैतिक गुणों को हमें डालना पड़ेगा, उसको नैतिक होना पड़ेगा। और वो नैतिक मनुष्य ही होगा जो भगवान श्री तुलसीदास के राम राज्य में रह सकता है। जब हम लोग राम राज्य के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं तो तुलसीदास जी इसको समझाते हुए अगेन लिखते हैं कि दैहिक देविक भौतिक तापा, राम राज्य नहीं कहीं हूं व्यापा। That means दैहिक दैविक भौतिक जो भी समस्या है आपकी, वो राम राज्य में कहीं पर भी व्याप्त नहीं है। तो राम राज्य अपने आप में बहुत बड़ी चीज है जिसको समझना, जिसकी स्थापना करना एक ह्यूमन बीइंग के लिए, एक मनुष्य के लिए बहुत बड़ा टास्क है। और सोच के देखिए एक पल के लिए, यदि राम राज्य की स्थापना हो जाती है तो हमारी सोसाइटी कितनी आइडियल होगी। एक ऐसी सोसाइटी जहां पर किसी तरह की कोई समस्या नहीं होगी। राम राज्य को डिस्कस करते हैं आगे चल के हमारे श्री महात्मा गांधी जी। और महात्मा गांधी जी भी एक ऐसी सोसाइटी की कल्पना करते हैं जिन्होंने अगेन वो राम राज्य का नाम देते हैं कि एक ऐसी सोसाइटी होगी जहां पर किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, जहां पर सामाजिक समरसता है, जहां पर भाईचारा है, जहां पर धर्म के नाम पर लोग एक दूसरे से लड़ नहीं रहे, जहां गरीबी नहीं है, जहां भूखमरी नहीं है, जहां बेरोजगारी नहीं है, जहां पर पावर का डिसेंट्रलाइजेशन है। जो गांधी जी है वे तो राज्य की संकल्पना के ही अगेंस्ट थे कि राज्य क्या करता है, तो राज्य मनुष्य पर अत्याचार करता है। बट राम राज्य उनकी एक ऐसी संकल्पना है जहां पर मनुष्य के लिए कोई समस्या है ही नहीं। सारी समस्याओं का अपने राम राज्य में महात्मा गांधी एंड कर देते हैं, समाप्त कर देते हैं कि जब मनुष्य नैतिक हो जाएगा तो उसके लिए राज्य की आवश्यकता क्या होगी। और जब मनुष्य ही नैतिक हो गया, राज्य को ही समाप्त कर दिया आपने, तो वही व्यवस्था होगी जिसे राम राज्य कहा जाएगा, जिसमें कोई गरीब भूखा नहीं सोएगा, जिसमें कोई व्यक्ति ऐसा नहीं होगा कि जिसका जीवन बहुत अच्छा नहीं हो सर, जिसका जीवन नैतिक नहीं हो। तो मनुष्य को राज्य के, देखिए राज्य की जो जरूरत होती है वो होती है मनुष्य को आचरण को कंट्रोल करने के लिए, मनुष्य के आचरण को कैसे कंट्रोल करना है उसके लिए राज्य की जरूरत है हमें। यदि मनुष्य के अंदर से या मनुष्य के जो सोसाइटी हम लोगों ने बनाई है उसमें से आप राज्य को हटा दीजिएगा, तो एरिस्टोटल का एक बहुत फेमस कोट है, that is कि man by nature is a social animal. That means इंसान जो होता है वो एक सामाजिक प्राणी होता है और उस सामाजिक प्राणी के अंदर जो नैतिकता, मोरालिटी डालने का काम करता है वो कौन करता है? वो राज्य करता है। इसका बहुत बेसिक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग कि दो मिनट के लिए यदि किसी भी स्क्वायर पर सिग्नल बंद हो जाते हैं तो उस पर्टिकुलर जगह पर क्या हो जाती है? अराजकता फैल जाती है। तो राज्य महत्वपूर्ण तो है, बट वो राज्य कैसा हो सर? राम राज्य जैसा हो। और जैसा कि मैंने बताया कि राम राज्य की कल्पना सिर्फ और सिर्फ भारत में ही नहीं की गई है, दुनिया के दूसरे देशों में भी राम राज्य को लेकर कई विचार प्रस्तुत किए गए हैं। उन्हीं में से एक विचार है प्लेटो का, जो कि हमारे पीएससी के सिलेबस में भी है। प्लेटो राम राज्य को समझाते हुए कहते हैं कि ये जो राम राज्य और आइडल स्टेट होगा, ये आइडल स्टेट होना कैसा चाहिए। तो प्लेटो ने बहुत अच्छे से इसको समझाया है कि राज्य अपने आप में कुछ नहीं है, राज्य जब होता है वो मनुष्य का एक विकसित रूप होता है। That means कि मनुष्य से ही राज्य का क्या हुआ है, विकास हुआ है। कैसे सर? तो प्लेटो ने समझाया कि मानवीय आत्मा में जो एक ह्यूमन सोल है उसमें तीन तरह के वर्च्यूज होते हैं, the virtue of wisdom, courage and appetite. अब इन तीनों के तीनों वर्च्यू जो होते हैं किसी भी मानवीय आत्मा में एक समग्र रूप में नहीं पाए जाते हैं। That means इन तीनों वर्च्यूज में से कोई एक वर्च्यू होगा जो आपके अंदर डोमिनेट करेगा। और जब इन वर्च्यूज के अकॉर्डिंग हम लोग किसी स्टेट में तीन क्लासेस का फॉर्मेशन कर देते हैं, जिनके पास में विजडम होगा वो फॉर्म करेंगे रूलिंग क्लास, जिनके पास में करेज होगा वो फॉर्म करेंगे सर सोल्जर क्लास और auxiliary class we can say, and जिनके पास में होगा एपेटाइट, जिनके पास में डिजायर होगी वो फॉर्म करेंगे producing class, trade business activities में इन्वॉल्व होंगे सर वो लोग। तो बहुत अच्छे तरीके से प्लेटो ने अपने आइडल स्टेट को समझाया है, अपने राम राज्य को समझाया है। और ये जो राम राज्य होगा और आइडल स्टेट होगा प्लेटो का, ये बेस्ड होगा नॉन इंटरफेरेंस पर। That means कि इस सोसाइटी को गाइड करने का काम कौन करेगा? एक फिलोसोफर किंग करेगा जो रूलिंग क्लास से बिलोंग कर रहा है आपका। बट गाइड करना उसका पर्पज है, ना कि लोगों को रूल करना।
What it means sir? That means में डिफरेंस क्या हुआ सर? सो डिफरेंस क्या होगा इसमें कि जो व्यक्ति है वो रूल करेगा नॉन इंटरफेरेंस के बेसिस पर, वो लोगों को गाइड तो करेगा बट उनके काम में इंटरफेयर नहीं करेगा। जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के काम में इंटरफेयर नहीं कर रहा है, एक क्लास दूसरे क्लास के काम में इंटरफेरेंस नहीं कर रही है, तो आप सोच के देखिए कितनी आइडियल सोसाइटी हम लोग स्टैब्लिश हो जाएगी कि प्रत्येक व्यक्ति ध्यान दे रहा है अपने कर्तव्य पर, और वो कर्तव्य भी उसको दिया गया है उसके वर्च्यूज और सद्गुण के आधार पर, जिसमें वो स्पेशलिज, स्पेशलाइजेशन रखता है, स्पेशलिस्ट वो उस पर्टिकुलर फील्ड का, क्योंकि वही पर्टिकुलर वर्च्यू सर उसके अंदर में है, उसकी सोल जो है उसी वर्च्यू वो सोल के अंदर क्या कर रहा है सर, डोमिनेट कर रहा है। तो जब आप आपको किसी भी इंडिविजुअल को क्या करेंगे, उसकी सोल के वर्च्यू के अकॉर्डिंग ड्यूटीज दे देंगे, तो उन ड्यूटीज को बहुत अच्छे से वो फुलफिल भी कर पाएगा, प्रैक्टिस भी कर पाएगा। बट यदि आप किसी ऐसे व्यक्ति को जिसका सर मेंटेलिटी तो बहुत स्ट्रांग है बट वो फिजिकली उतना स्ट्रांग नहीं है, और आपने उसको कह दिया कि जाइए आप बॉर्डर पर जाकर लड़िए, तो बहुत अच्छे से स्टेट को सिक्योरिटी प्रोवाइड करने का काम नहीं कर पाएगा। इसलिए प्लेटो ने जो वर्क स्पेशलाइजेशन है, लेबर स्पेशलाइजेशन है, उस पर बेस्ड एक नॉन इंटरफेरेंस पर बेस्ड आइडियल सोसाइटी क्या करी है सर, कल्पना करी है। तो प्लेटो के लिए राम राज्य क्या हो गया, जो सर वर्क डिवीजन पर बेस्ड होगा, जिसमें सर स्पेशलाइजेशन होगा, जिसमें सर लोग फोकस करेंगे अपनी ड्यूटी पर, और जिसमें सर रूलिंग क्लास का एक बंदा जिसमें कि सर विजडम का वर्च्यू बहुत ज्यादा है, बट वो लोगों को रूल करेगा, उनको गाइड करने का काम करेगा, गाइड करने का काम करेगा, उनके कामों में सर इंटरफेरेंस नहीं करेगा। और जब गांधी जी, तुलसीदास जी के हम लोग राम राज्य को देखते हैं, तब हमें समझ में आता है कि राम राज्य सर एक ऐसी कल्पना है जहां पर सोशल हार्मनी होगी, और ये सोशल हार्मनी एक सोसाइटी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होती है। जैसे यदि हम आज के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो भारत जो कि सर एक विकासशील देश है, डेवलपिंग नेशन है हम, और इस डेवलपमेंट के पाथ में जो सबसे बड़ा एक बैरियर आता है वो होता है सोशल डिसहार्मनी। सोसाइटी में अराजकता फैली हुई है, लोग रिलीजन के नाम पर लड़ने बैठ जाते हैं, लोग दूसरे की आइडियोलॉजी को रिस्पेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, टॉलरेंस कहीं ना कहीं हम लोगों के बीच में खत्म हो चुका है। अब इसमें आप ये कह सकते हैं कि सर पॉलिटिकल इंटरफेरेंस जो हो गया है रिलीजन में, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स आ रही है, नो डाउट, बिल्कुल बात सही है। बट क्या हमारे अंदर वर्च्यू होने के नाते हमारी ये ड्यूटी नहीं बनती है कि जब हम लोग श्री राम राज्य की स्थापना कर रहे हैं, that means जब हम लोग रामलला की स्थापना कर रहे हैं, तो क्यों ना एक मनुष्य के अंदर वो सारे सद्गुण भी विकसित किए जाए, क्यों ना एक ऐसी आइडियल सोसाइटी की कल्पना की जाए सर जहां पर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो, जहां पर एक गरीब कभी भूखा ना सो पाए, जहां पर प्रत्येक स्टूडेंट के लिए हम लोग या प्रत्येक व्यक्ति के लिए, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, एजुकेशन प्रोवाइड कर पाए हम लोग।
जहां पर सर मंदिरों में दिए जलाने के साथ साथ ऐसा ना हो कि किसी के घर में इलेक्ट्रिसिटी ना हो। यदि आप मंदिरों में दिए जला रहे हैं तो कोई ऐसा परिवार नहीं बचना चाहिए हमारे यहाँ जिसके घर में लाइट नहीं हो। साथ ही साथ जब हम लोग बात कर रहे हैं राम राज्य की, तो सर सोसाइटी में एटलीस्ट रिलीजन के नाम पे किसी तरह की कोई अराजकता ना हो। सब लोग एक जो ब्रदरहुड होता है उससे अपना जीवन यापन करें। सब लोग एक दूसरे की आइडियोलॉजी को, एक दूसरे के धर्मों को, एक दूसरे के ट्रेडिशन को रेस्पेक्ट दें। तो जिस दिन आप ये सारे वैल्यूज अपने अंदर इनकलकेट कर लेंगे, जिस दिन आप इन सद्गुणों के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करना सीख जाएंगे, उस दिन इस संसार में राम राज्य स्टैब्लिश हो जाएगा। हम लोग उस राम राज्य की, जिनके कई सारे दार्शनिकों ने क्या की है, कल्पना करी है, उस राम राज्य की स्थापना कर देंगे। तो ये आपके और हमारे लिए एक विचारणीय सब्जेक्ट है कि सर रामलला की स्थापना तो हम लोग कर रहे हैं, तो क्या अब हमारा अगला कदम होगा राम राज्य की स्थापना की ओर? जब राम राज्य से सोसाइटी में स्टैब्लिश हो गया तो सोसाइटी से सारी समस्याएं समाप्त होगी और एक मनुष्य का जीवन वो जीवन हो जाएगा जिसके हम लोग सिर्फ क्या कर पाते हैं, कल्पना कर पाते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग राम राज्य की स्थापना करने की ओर एक कदम बढ़ाएंगे और कोशिश करेंगे कि कैसे हम लोग राम जी के जो विचार हैं उन पर चल पाए। राम जी अपने आप में कोई एक ऐसे व्यक्तित्व नहीं है जिस पर कोई रिलीजन अपना हक बताए। राम जी तो सर अपने आप में एक ऐसी कल्पना है, एक ऐसे विचार है, एक ऐसे व्यक्तित्व है सर, जो किसी भी धर्म, रिलीजन, किसी भी जाति से ऊपर है। क्यों ऊपर है? तो आप लोग पता होगा कि रामायण सर उसके इतने सारे संस्करण अवेलेबल है हमारे पास में कि यदि आप जाएंगे साउथ ईस्ट एशियन नेशंस में तो वहां पर उन्होंने अपने हिसाब से राम जी को समझाया है। जब आप तुलसीदास जी को पढ़ेंगे तो उन्होंने अपने हिसाब से राम जी को समझाया। जब आप कबीरदास को पढ़ते हैं तब वे अपने हिसाब से राम जी को समझाते हैं। तो राम को आप ऐसे शब्दों में बांध नहीं सकते हैं, राम को आप किसी धर्म में बांध कर नहीं रख सकते हैं। राम एक ऐसी आदर्श कल्पना है या राम एक ऐसी आदर्श व्यक्तित्व है जिन आदर्शों का पालन हर मनुष्य को करना चाहिए। और जिस दिन आपने राम के गुणों को अपना लिया उस दिन समझ जाइएगा कि जो राम राज्य है उसकी स्थापना हो गई। उस दिन समझ जाइएगा कि सर सोसाइटी में जो डिस्क्रिमिनेशन होता है, किसी भी बेसिस पर ये जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है सर, अल्टीमेटली वो क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो आइए आज हम सब लोग मिलकर एक संकल्प लेते हैं कि जिस तरह से हम लोग निरंतर राम मंदिर स्थापना के लिए प्रयासरत रहे हैं, जो संकल्प हम लोगों ने एक लिया था कि नहीं एक दिन आएगा जिस दिन हम लोग प्रभु श्री राम को उनके घर में विराजित करेंगे, और वो समय जब आ ही गया है तो क्यों ना एक और संकल्प लेते हम लोग उसकी पूर्ति में लग जाए अब कि कल से सर अब जब मैंने राम राज्य की स्थापना किया, संकल्प ले ही लिया है, जब मैंने प्रभु श्री राम की स्थापना कर ही दी है, ayodhya में जब उनका आगमन हो ही गया है, तो क्यों ना हम हमारे अंदर, हमारी सोल में, हमारे जीवन में राम के कैरेक्टर को उतारें। क्यों ना किसी भी इंडिविजुअल को यह सिखाए कि महिलाओं को लेकर आपका व्यवहार कैसा होना चाहिए। आपने रामायण, रामचरितमानस देखी सुनी होगी, उसमें हम लोग क्या देखते हैं कि कैकेयी माता जिन्होंने अपने पुत्र मोह में आकर के एक पुत्र को वनवास दे दिया, फिर भी प्रभु श्री राम के मन में उनको लेकर कोई कपट नहीं है। यदि आप रामायण को पढ़िएगा तो उसमें आपको पता चलेगा कि सर प्रभु श्री राम ने तो केवट जैसे व्यक्ति को भी गले लगाया है। निषाद राज उनके परम मित्र हुआ करते थे। प्रभु श्री राम ने सिर्फ सिर्फ इंसान ही नहीं, जानवरों के साथ भी हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए वो भी सिखलाया है। प्रभु श्री राम ने जटायु जो थे उनका क्या किया, उनको एक पिता की तरह उनका अंत्येष्टि संस्कार किया है। तो ये सब चीजें क्या दिखाती है एक मनुष्य को, ये सारी चीजें हमें सिखाती है कि एक मनुष्य का आचरण कैसा होना चाहिए। और जिस दिन आपने उनके अनुसार, उनके मूल्यों के अनुसार आचरण करना स्टार्ट कर दिया, यकीन मानिए उस दिन इस देश से सारी समस्याएं समाप्त हो जाएगी। और मैं तो कहूंगा इस देश से ही क्या सर, इवन इस दुनिया से, पूरी पृथ्वी से आप अराजकता का क्या कर देंगे, समापन कर देंगे। किसी भी इंडिविजुअल को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। प्रभु श्री राम के राज्य में क्या था? प्रभु श्री राम के राज्य में सोशल हार्मनी थी, प्रभु श्री राम के राज्य में इक्वालिटी थी, प्रभु श्री राम के राज्य में कोई व्यक्ति भूखा नहीं सोता था, प्रभु श्री राम के राज्य में हर व्यक्ति के पास में अपनी आजीविका का साधन था, that means unemployment नहीं था सर। बट आज जिस सोसाइटी को हम लोग देखते हैं, जिस सोसाइटी को आप एक्सपीरियंस करते हैं, उस सोसाइटी में कई सारी प्रॉब्लम्स है सर। और उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए करना क्या है, जो संकल्प अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले लिया है कि सर राम राज्य की स्थापना के बाद हमारा जो अगला पर्पस होगा, जो अगला टारगेट होगा, वो होगा राम राज्य के स्थापना के प्रयास करते हुए उसको साकार करना। मंदिर तो बना चुके हम लोग, अब इस स्वप्न को साकार करने के लिए जुट जाना है। और मैं आप लोगों से आज जानना चाहूंगा कि एक राम राज्य आपकी नजरों में कैसा होना चाहिए, इन समस्याओं का समाधान करने के लिए आप खुद क्या करेंगे, कैसे आप दूसरों को यह सिखाएंगे कि प्रभु श्री राम एक नैतिक व्यक्तित्व है, मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है उन्हें। तो आप इन नैतिक गुणों को कैसे लोगों को बताएंगे कि इन नैतिक गुणों को आप अपने जीवन में उतारिए, आप कैसे खुद के अंदर श्री राम के विचारों को, उनके आचरण को अपने जीवन में लेके आएंगे। तो चलिए आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए उत्कर्ष के साथ जुड़े रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।